देश में एक बार फिर से कोरोना के मामलों में तेजी देखी जा रही है। हिमाचल के पड़ोसी राज्यों में भी कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। ऐसे में प्रदेश में फिर से कोरोना का खतरा मंडरा रहा है। पर्यटन सीजन चरम पर है। ऐसे में लापरवाही कोरोना की चौथी लहर के रूप में प्रदेश में कहर बरपा सकती है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बताया कि प्रदेश में कोविड 19 के मामलों में कमी आई है, लेकिन पड़ोसी राज्यों में कोरोना के मामले बढ़ना चिंता का कारण है। पर्यटन सीजन चला है, ऐसे में मास्क लगाने और कोरोना नियमों का पालन करवाने पर विचार किया जाएगा।
वैसे अभी अगर हम ट्रेंड देखें तो कोविड के मामले में गिरावट हमारे हिमाचल प्रदेश में आई है और काफ़ी हद तक कोविड समाप्त होने की दिशा में ऐसा लग रहा है। फिर भी उसके बावजूद जो चिंता का विषय है, जो हमारे एडजॉइनिंग स्टेट है, वहाँ कोविड के मामले में एकदम थोड़ा सा इंक्रीज दिख रहा है। तो ऐसी सूरत में पर्यटन सीज़न होने के कारण हिमाचल प्रदेश में भी हम थोड़ी चीज़ों को लेकर के विचार करेंगे। क्राउड का और उसके साथ साथ में जो मास्क लगाने की जो सारी बात है, इस पर <coughs> विचार करने की ज़रूरत है। तो जो जो भी होगा तो इस पर विचार करने के बाद बताएँगे आपको। डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हमारे तैयार हुए हैं या कुछ शुरू शुरू होने वाले हैं, उनको लोगों को समर्पित कर रहे हैं। जहाँ काम शुरू करना है, नए प्रोजेक्ट्स हैं तो उसको शुरू कर रहे हैं। और स्वाभाविक रूप से हिमाचल प्रदेश में कोविड के कारण काफ़ी अरसे से हमारी मूवमेंट जो है जनता के बीच में उतनी ज़्यादा नहीं हो पाई थी। जब अब केसेस कम आए हैं तो हम उसको बढ़ा करके जो है तेज़ी से हम पूरा करना चाहते हैं। हिमाचल प्रदेश के सभी क्षेत्र का दौरा और जो विकास के कार्य हिमाचल प्रदेश के सभी क्षेत्रों में चले हैं, उनको गति देना चाह रहे हैं।